हाँ जी, नमस्कार दोस्तों। जैसा कि आपको पता है, भारतीय संविधान की विशेषता चल रही है और उनमें हमने जो विशेषता ली है वो स्रोत चल रहे थे, है ना? और पहला ही देश कौन सा है? इंग्लैंड। कुछ लिखा है किसमें? इंग्लैंड लिख लिया क्या? दूसरा देश नहीं लिखा? कोई बात नहीं है। भारतीय संविधान के स्रोतों पर बातचीत चल रही थी। संविधान के स्रोत, संविधान के क्या पढ़ा रहे थे हम? स्रोत। तो पहला ही देश इंग्लैंड तो हो गया था, है ना? इसमें एक लाइन लगा के लिख लेना। वैसे आज आप पहली बार आए हो क्या? कोई बात नहीं है। चलो दूसरा देश लिखो, हेडिंग लगा लो संविधान के स्रोत। दूसरा देश ले लेते हैं और दूसरा देश ले रहे हैं हम, वो ले रहे हैं अमेरिका, यूएसए। दूसरा देश कौन सा ले रहे हैं हम? अमेरिका ले रहे हैं, यूएसए ले रहे हैं, ठीक है। तो देखो अमेरिका से क्या क्या प्रावधान लिए हैं, देखें। नंबर एक, मूल अधिकार। नंबर दो, उपराष्ट्रपति का पद, उपराष्ट्रपति का पद। नंबर तीन, वित्तीय आपात, वित्तीय आपात का प्रावधान। किसका प्रावधान? हाँ, वित्तीय आपात का प्रावधान। नंबर चार, नंबर चार में ले लेते हैं विधि का समान संरक्षण, विधि का समान संरक्षण। नंबर पांच, ठीक है, हाँ, विधि का समान संरक्षण। नंबर पांच में क्या लेंगे? महाभियोग की प्रक्रिया का नाम सुना है क्या? राष्ट्रपति को जिससे हटाते हैं, महाभियोग की प्रक्रिया, महाभियोग की प्रक्रिया।
नंबर छः, न्यायिक पुनरावलोकन। ये न्यायालय की शक्ति होती है, अभी इस पर चर्चा करेंगे। न्यायिक पुनरावलोकन। नंबर सात, जनहित याचिका। नंबर आठ, न्यायिक सक्रियता। न्यायिक सक्रियता। नंबर नौ, न्यायपालिका की स्वतंत्रता। न्यायपालिका की स्वतंत्रता। और नंबर दस, जजों का लंबा कार्यकाल। जजों का लंबा कार्यकाल। एक बार इनको लिख लो, फिर मैं आगे बात करूँगा ना। दूसरा देश लिया है हमने अमेरिका, और अमेरिका से हमने ये दस पॉइंट लिए हैं। नंबर एक में क्या लिया है बताओ, क्या लिया है? मूल अधिकार। नंबर दो, उपराष्ट्रपति का पद। नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पाँच, नंबर छः, नंबर सात, नंबर आठ, नंबर नौ और नंबर दस। इनको लिख लो, फिर एक एक करके बात करते हैं ना। हालाँकि आगे ये टॉपिकों में आएँगे, पर थोड़ा सा आपको याद रहे इसलिए बताना पड़ेगा ना।
हम्म बताओ साहब, पहला ही पॉइंट क्या है? नंबर एक में मूल अधिकार। आपको पता है संपत्ति का मूल अधिकार हटा दिया कि नहीं हटा दिया? इसलिए वर्तमान में कितने मूल अधिकार रह गए हैं? छह। मूल संविधान में सात मूल अधिकार थे, अब छह रह गए हैं। और मूल अधिकार अलग से आपका टॉपिक है, आपको पता होगा। अधिकार उनको कहते हैं जो हमारे विकास की बात करते हैं। जैसे हमने कहे बालकों के अधिकार, महिलाओं के अधिकार, हम कई बार बात करते हैं जानवरों के अधिकारों की, जो जानवरों के लिए जरूरी है ताकि वो क्या रहें, बने रहें। तो अधिकार हमेशा वो परिस्थितियाँ होती हैं जो व्यक्ति के विकास में सहायक होती हैं। और व्यक्तित्व का जो विकास होता है वो शारीरिक भी होता है और मानसिक भी होता है। सपोज करो हम घूमना चाहते हैं, लेकिन मकान मालिक कह रखा है नहीं तुम छत पर नहीं आ सकते, क्योंकि छत पर तुमको किराए पर नहीं दिए छत, तुमको नीचे ही रहना है ग्राउंड फ्लोर पे। देखा होगा आप लोगों ने, है ना? कुछ लोगों को ऊपर छत ही किराए पे देते हैं, वो नीचे नहीं आ सकते। हाँ, उनके लिए सीढ़ी आए, सीढ़ी सीढ़ी जाओ और सीढ़ी सीढ़ी आओ, इधर उधर जाने की जरूरत। उनको पहले कहते हैं इधर उधर मत देखना, हाँ तुम सीधे जाओ और सीधे आओ। कहते कि नहीं कहते? हाँ, नहीं अंकल जी हम तो कुछ नहीं देख रहे, हम तो ये देख रहे हैं सीढ़ी कहाँ जा रही है, क्या है तुम्हें क्या मतलब है, तुम तो नीचे रहते हो ना। हाँ, और सीढ़ी कहीं नहीं जा रही है, सीढ़ी वहीं है, तुम मत चले जाना। कहते हैं नहीं कहते हैं? जयपुर में तो बहुत हिदायत देते हैं, इतनी हिदायत तो माँ बाप ना नहीं जितनी हिदायत तो मकान मालिक दे देता है। सारी अच्छी अच्छी बातें वो किराएदार को सिखा देता है, नहीं बेटा पानी की फिजूल खर्ची नहीं करनी, हम्म, बिजली ज्यादा जलानी, मकान को साफ सुथरा रखना। अरे प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्वच्छ भारत मिशन चला रखा है, फिर भी कमरा गंदा कर रखा है। वो ऐसी ऐसी बातें बताते हैं जो तुमको आज तक किसी ने बताई नहीं। नहीं बेटा सुबह बाहर बैठ के पढ़ना चाहिए। वो अंकल जी बाहर ठंड लग रही थी, हाँ तो शरीर इतना मजबूत होना चाहिए ताकि ठंड को सहन कर सके। तुम तो दो महीने बाद फिर गर्मी में भी नहीं रह पाओगे, हम गर्मी में बाहर ही बैठाएँगे। अच्छा तो फिर अंकल जी हमको बाहर का ही क्षेत्र किराए पे दे दो ना, जब गर्मी में भी बाहर ही रहना और सर्दी में भी बाहर ही रहना, हम तो बाहर का ही एरिया दे दो किराए पे, कमरे को तुम रख लो। तो ऐसे ऐसे लोग होते कि नहीं होते? इतना ज्ञान पेल के जाते हैं। हाँ, कैसा स्टूडेंट सोचता है कि यार मैंने कहाँ किराए पे ले लिया। हाँ इतना ज्ञान तो कहीं मिलता भी नहीं है जितना दे दिया। बेटा जल्दी सो जाया करो और सुबह जब रोशनी आया करो सूरज की, उसमें पढ़ा करो, क्योंकि रोशनी के साथ में विटामिन डी आती है। क्या आती है? जो तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। क्या है? ये लो। और खिड़की खोल के पढ़ा करो। हाँ ये बहुत ज़रूरी है धूप का आना। ठीक है तो ये लो साहब। नहीं, हम तो खैर सताए हुए नहीं है, लेकिन हम तो बता रहे हैं, वो सब अधिकार है। हम तो टीचर है, हमें तो सब चीज़ बतानी पड़ती है ना भाई। हाँ। अब मुद्दे की बात यह है कि साहब अधिकार तो वो भी है कि साहब ठीक है, आ सकते हैं, जा सकते हैं, घूम सकते हैं, तो हम, अब हमारा मन तो करता है छत पर घूमने का, लेकिन क्या किराए पर नीचे कमरा ही ले रखा है तो कैसे घूमेंगे आप? तो अधिकार व्यक्ति जो सोचता है उसे कुछ करने की स्वतंत्रता भी होनी चाहिए, अगर सामने वाले पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ रहा है तो। अरे भाई तुम ऊपर कैसे आ गए? अंकल जाए तो संक्रांति है, दुनिया ऊपर ही है, क्या है? नहीं नहीं भाई ऊपर छत पर नहीं जा सकते तुम, हमारी छत अगर किराए पे देने लायक होती तो हम किराए पे जब ही नहीं देते, छत हमारी फूट जाएगी। क्या है ये लो, तुम क्यों तीन चार लोग तुम आएँगे और छत को फोड़ गए तो? नहीं अंकल जी हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, हम कैसे फोड़ेंगे? फोड़ने के लिए कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए, हथियार वगैरह सामान? नहीं नहीं तुम पैरों से ही फोड़ जाओगे। हाँ और ये देखो तुमने पहले भी एक पत्थर फोड़ रखा है सीढ़ी का। नहीं अंकल जी हमने नहीं फोड़ा, ये तो अपने आप फूटा हुआ है। अच्छा हमको बताते हो? ये लो साहब। तो कहने का मतलब ये है, मूल अधिकार वो परिस्थितियाँ जो व्यक्ति के समग्र विकास से संबंधित है, इसमें कोई धन पैसा नहीं आता है, हर चीज की स्वतंत्रता है। सोचने पर मजबूर नहीं हो जा रहे यार रहने दो वो और किड़किड़ करेगा छोड़ो। दूसरा पॉइंट है इसमें उपराष्ट्रपति का पद। आपको पता है भारत में उपराष्ट्रपति महोदय जो अभी राजस्थान के ही हैं, जगदीप उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य, जबकि राज्यसभा का क्या होता है? सभापति होता है। ये प्रावधान भी हमने कहां से लिया है? अमेरिका से। ठीक है, तीसरा पॉइंट कौन सा है? अपने यहाँ तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ये वो आपातकाल है जो आज तक कभी लगाया ही नहीं गया। ये प्रावधान भी हमने कहां से लिया है? अमेरिका से। नंबर चार, कानून का जो संरक्षण मिलता है, ये अनुच्छेद चौदह में आया है, विधि के समक्ष समानता, ये तो इंग्लैंड से ली है, और विधि का समान संरक्षण ये अमेरिका से। हमारे समाज में दो तरह के लोग हैं समाज में, एक कमजोर वर्ग और एक मजबूत वर्ग, दो लोग हैं। तो जब कानून का पहले संरक्षण मिले तो कमजोर को पहले मिले या मजबूत वर्ग को पहले मिले? हाँ बिल्कुल, ताकि उसे समान बनाया जा सके। जब भी कानून लागू होगा तो सबसे पहले कमजोर वर्ग के लिए लाभदायक होता है वो, उसके बाद में सक्षम वर्ग को। क्यों? क्योंकि दोनों की परिस्थितियां समान नहीं है।
दोनों क्या नहीं है? परिस्थितियाँ समान नहीं है। इसलिए आपने देखा होगा कई बार कि जैसे रेलवे लाइन पर आप गए, रेल स्टेशन पर जाएँगे तो आपने देखा होगा सीनियर सिटीजन के लिए अलग सुविधा है, उनके किराए में भी छूट है। महिलाओं के लिए भी अपने यहाँ किराए में छूट है बसों में। और आपने देखा होगा रेलवे में भी अलग से डब्बा होता है महिलाओं के लिए। तो उनको इसलिए ताकि उनका जो सोशल स्तर है उसमें इम्प्रूवमेंट किया जा सके। ठीक है? इसके बाद में कौन से नंबर का पॉइंट है? राष्ट्रपति को हटाते हैं, अनुच्छेद इकसठ में महाभियोग की प्रक्रिया बताई गई है ना। जब राष्ट्रपति संविधान का क्या कर देता है? उल्लंघन कर देता है तो संसद महाभियोग द्वारा ही हटाती है राष्ट्रपति को, है ना। संसद में दो सदन है, राज्यसभा और वही महाभियोग प्रस्ताव पास करती हैं। इसके बाद में नंबर छह, क्या नाम है? न्यायिक पुनरावलोकन। आपको पता है सरकार कोई कानून बनाए तो न्यायालय उस कानून की जाँच करेगा कि जो कानून बनाया है वो कानून संविधान के खिलाफ तो नहीं है। यदि कानून संविधान का क्या करता है? हनन करे, क्या करे? तो न्यायालय ऐसे कानून को अवैध घोषित कर देता है। ये हम आगे आपको बताएँगे। तो कानून जो बनाया गया है वो संविधान के अनुसार होना चाहिए, ना कि संविधान का क्या करता हो? हनन। तो सरकार की सीमा हो गई नहीं हो गई? तो सरकार ऐसे ही कानून बनाए जिससे संविधान का उल्लंघन ना हो। नहीं तो अगर बना दिया तो तो न्यायालय से कानून को क्या कर देगा? अवैध घोषित कर देगा। नंबर सात में क्या है? आजकल आप लोग देख ही रहे हो, दो तरह के विवाद होते हैं। एक तो आपस में व्यक्तियों का जुड़ाव, व्यक्ति का व्यक्ति से विवाद। एक और होता है समाज के हित में केस दर्ज कराना। तो जनहित में व्यक्तिगत मामला जाता है या अन्य दूसरे वर्ग का मामला जाता है? कोई समाज में कमजोर है, पिछड़ा वर्ग है, उसके लिए कोर्ट में जाना क्या कहलाता है? अपना पर्सनल मैटर इसमें नहीं जाता। इस पर भी खूब बात करेंगे। ये भी हमने अमेरिका से लिया है। पिछली बार आर एस में 2018 में पूछा भी था तो न्यायिक सक्रियता कहाँ से ली है? तो कहाँ से ली है? इसमें न्यायालय सक्रिय हो जाता है। न्यायिक सक्रियता में कौन सक्रिय हो जाता है? जबकि उदासीन कौन हो जाती है? सरकार। लापरवाह कौन हो जाती है? जब सरकार उदासीन हो जाए, सरकार लापरवाह हो जाए, तब सरकार के काम कौन करने लग जाती है? कौन करेगा? करेगा कि नहीं करेगा बताओ? अब जिस तरीके से पेपर लीक हो रहे हैं राजस्थान में, कोई जरूरी ना है आने वाले टाइम में सरकारी पेपर कराए, हो सकता है न्यायालय ले ले और हाईकोर्ट क्या कहने लग जाए कि भाई देखो ऐसा है, अब तक सरकार ने बहुत पेपर लीक करा लिए, अभी लीकेज बंद करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा?
तो ऐसा है, अब पेपर हम कराएँगे। समझ में आई बात नहीं? जब सरकार लापरवाह हो गई, उदासीन हो जाए, निष्क्रिय हो जाए, तब सरकार के काम को न्यायालय द्वारा किया जाना ही क्या कहलाता है? तो एक तरीके से सरकार को चेतावनी हो गई। चेतावनी की चुंगठी हो गई नहीं हो गई? तो या तो काम ढंग से करो और नहीं तो फिर हम करेंगे। क्या करेंगे? समझ में आई बात नहीं? इसलिए सरकार को एक डर रहता है कि हम जो भी करें वो इस तरीके से करें ताकि कोई कमी ना रहे। बोलो बात समझ में नहीं? तो न्यायिक से हम्म बिल्कुल। तो सरकार इसकी वजह से एक्टिव होगी कि नहीं होगी? सरकार सक्रिय होगी नहीं होगी? सरकार लापरवाह होगी क्या? नहीं होगी। कोशिश करेगी कि हर मामले को समय रहते क्या करे, सही करे और पूरा करे। ठीक है? इसके बाद में अगला कौन सा पॉइंट है? हाँ, आपने देखा होगा कई बार चोर पुलिस का खेल देखा होगा आपने। आपस में विवाद हुआ, झगड़ा हुआ और थाने में पहुँच गए। तुरंत साहब कोई सरपंच है, कोई प्रधान है, कोई जिला प्रमुख है, कोई विधायक है, वो जाता है और दोनों पार्टियों को क्या करवा देता है? राजीनामा करवा देता है। कई बार तो ऐसा भी हो गया है, खूब राजस्थान में तो खूब अखबारों में भी आया था कि साहब पुलिस वाले इसलिए काम नहीं कर पा रहे, जिस चोर को ही पकड़ते हैं वो किसी मंत्री विधायक का रिश्तेदार निकलता है, तो करे तो करे क्या। इसलिए राजस्थान में क्या है, चोरियाँ ज़्यादा हो रही हैं या जो भी है। कुछ ऐसा आया था मामला, विशेषकर अजमेर साइड से था वो मामला। कई बार ऐसे मामले अन्य जिलों से भी आ जाते हैं। यानी पुलिस में और राजनीति में जुड़ाव रहता है, ये पक्की बात है ना। पुलिस वाले नेताओं की बात मानते हैं, लेकिन आप सोचो क्या कभी कोई मंत्री, नेता, सांसद, विधायक कोर्ट में गया है कि साहब इसको छोड़ दो, कोई बात नहीं, अब आगे ध्यान रखेंगे, हमारे रिश्तेदार है, छोड़ दो इसको। कभी गया है क्या? नहीं गया। इसका मतलब है न्यायपालिका आज तक स्वतंत्र है। तो क्यों स्वतंत्र है? क्योंकि उस पर राजनीति का दबाव मंत्री और सांसद न्यायालय के सदस्य नहीं होते। समझ में आई बात नहीं है? तो न्यायपालिका की स्वतंत्रता का क्या मतलब है? सरकार के दबाव से क्या रहना? स्वतंत्र रहना। आज हमारा देश कोई भी जब गलत काम होता है तो किस पर उम्मीद रखता है? क्या यार देखना बढ़िया होगा, कोर्ट में मामला चल रहा है, अपने पक्ष में मुकदमा आएगा।
कहते हैं नहीं क्यों? क्यों वहाँ किसी नेता की नहीं चलती। कहते नहीं कहते हैं? अब वो एक अलग बात है, कई बार सलमान खान चला जाता है। नेता की नहीं चले, लेकिन सलमान खान की चल जाती है। सलमान खान खूब जेल में रख नहीं रहा, बाद में निर्दोष ही सिद्ध हुआ है। चिंकारा ने आत्महत्या कर ली, क्या कर ली? शायद। क्या कर ली? पता होगा आप लोगों को। एक फ़िल्म बनी थी, हम साथ साथ हैं। बाद में सलमान खान जी और आसाराम जी दोनों साथ साथ देखे गए थे। देखे गए थे नहीं देखे गए थे? तो आप सोच सकते हो दोस्तों कि जब बड़े बड़े लोग जेल में बंद हो जाते हैं, उसके बावजूद भी जेल में से छूट जाते हैं और निर्दोष सिद्ध हो जाते हैं। ये थोड़ा दुखद तो है, क्योंकि चिंकारा आत्महत्या नहीं कर सकता, इतना तो हमें विश्वास है। समझ में आई बात ये इतना तो क्या है, हमें ही विश्वास है। और आपको पता होगा, वो साहब निर्दोष करार हुए हैं, जबकि उस केस में बंद भी रहे थे। तो न्यायालय जब प्रमाण ही नहीं है, एविडेंस नहीं है तो किस आधार पर निर्णय करे? लेकिन वहाँ नेताओं की राजनीति की नहीं चलती। तो न्यायालय सरकार या कार्यपालक मंत्रियों के दबाव से मुक्त रहती है। इसी को न्यायपालिका की स्वतंत्रता कहा जाता है। अगला कौन सा है? देखो, अमेरिका में एक कहावत है। कहाँ पर कहावत है? एक बार जज, आजीवन जज। अमेरिका में कहावत है। क्या कहावत है? एक बार जज, ये कहाँ है कहावत? यानी अमेरिका में लगभग आजीवन जज रहते हैं, सुप्रीम कोर्ट में, वहाँ की जो फेडरल कोर्ट और हाई कोर्ट में। भारत में पैंसठ वर्ष की आयु तक, कब तक? सुप्रीम कोर्ट में जज रहते हैं। तो लंबा कार्यकाल हो गया, नहीं हो गया? तो ये प्रावधान हमने कहाँ से लिया है? अमेरिका से। बात समझ में आ गई? बाकी ये सब जब टॉपिक पढ़ाएँगे, आपको पता है सब टॉपिकों में आएँगे ना। अगला देश लिखो, कितने नंबर का आएगा? नंबर तीन में लिखो। नंबर तीन में लिखो, ऑस्ट्रेलिया। नंबर एक, संसद का संयुक्त अधिवेशन। संसद का संयुक्त अधिवेशन। नंबर दो, केंद्र राज्य वाणिज्य संबंध, व्यापार है ना? केंद्र राज्य वाणिज्य संबंध नंबर तीन, समवर्ती सूची। पिछली बार यही आई थी पीएसआई में 2021 में। समवर्ती सूची किस देश से ली है? तो किस देश से ली है? ऑस्ट्रेलिया से ली है सर। अच्छा एक बात बताइए, देखो एक तो होती है संघ सूची, पहले समझना बात को। इस पर कौन सरकार कानून बनाती है? केंद्र सरकार को हम संघ सरकार भी कहते हैं, ठीक है। और संघ सूची में कितने विषय हैं? सत्तानवे, ठीक है। आप लोग अभी सौ पढ़ते हैं तो उसको अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ वही याद रखें ना। एक होती है राज्य सूची, इस पर कौन सरकार कानून बनाएगी बताओ? राज्य सरकार, ठीक है। इसमें छियासठ विषय। और एक होती है समवर्ती सूची, इस पर केंद्र भी कानून बनाता है और राज्य भी कानून बनाता है ना। लेकिन अगर दोनों सरकारों में टकराव हो गया तो किसका कानून माना जाएगा? ठीक है, तो समवर्ती सूची में एक डैश लगा लो, है ना। क्या लगा लो? डैश लिख लो। इस पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार कानून बनाती हैं। इस पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार कानून बनाती हैं, दोनों सरकार कानून बनाती हैं, लेकिन टकराव होने पर, लेकिन टकराव होने पर केंद्र सरकार के कानून को सर्वोच्चता है। समवर्ती सूची में लिख रहे हैं, इस पर केंद्र और राज्य दोनों सरकार कानून बनाती हैं, लेकिन टकराव होने पर केंद्र सरकार के कानून को सर्वोच्चता है। टकराव होने पर केंद्र सरकार के कानून को सर्वोच्चता है, ठीक है। ये कौन सा देश लिया है हमने? अच्छा, ये तो समवर्ती हो गई। इसमें पहला ही पॉइंट कौन सा है? अच्छा, संसद के कितने सदन हैं? कौन कौन से? लोकसभा और, तो हम आगे पढ़ाएँगे जब विधेयक को लोकसभा ने पास कर दिया है और राज्यसभा ने क्या नहीं किया है, तब राष्ट्रपति दोनों सदनों का क्या बुला लेता है? संयुक्त अधिवेशन बुलाता है। और आपने सुना होगा संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। कौन करता है? ये सब हम आगे पढ़ाएँगे आपको, है ना। अगला देश बताओ कितना। अच्छा, एक है इसमें केंद्र और राज्य के कैसे संबंध? आपको पता है सभी राज्यों में सभी चीज पैदा नहीं होती। कहाँ होती है बताओ? सरसों सबसे ज्यादा कहाँ पैदा होती है? और गेहूँ? गेहूँ पंजाब में। चना नहीं, राजस्थान में नहीं होता होगा। चना या तो एमपी में होता होगा या फिर गुजरात में। बाजरा? हम्म। तो मेरा कहने का सिर्फ़ इतना सा मतलब है, सभी चीज़ें सभी जगह पैदा नहीं होती। तो आपस में राज्य सरकार तो सीधे कई बार व्यापार नहीं करती हैं तो किसके थ्रू करती हैं? केंद्र सरकार के माध्यम से। तो केंद्र और राज्यों में कैसे संबंध? वाणिज्य संबंध। कैसे संबंध? अब जब चाय, अब कहते हैं चाय पानी की तो पूछ भाई, किसकी पूछ? अब चाय हमारे राजस्थान में पैदा होती है क्या? फिर भी सबसे ज़्यादा क्या पीते हैं हम? तो अब सोचो, पश्चिम बंगाल है, असम है, वो मना कर दें कि नहीं साहब हम चाय नहीं बेचेंगे, हम तो दूध बेचेंगे। क्या बेचेंगे हम तो? अब बताओ, तो वहाँ जो होता है वही तो बेचेंगे वो। समझ में आई बात नहीं आई? तो कहने का मतलब ये रहा दोस्तों कि जो केंद्र राज्य के मध्य वाणिज्यिक संबंध है, राज्यों से केंद्र सरकार परचेज करती है, खरीदारी करती है, और फिर उनको राज्यों को क्या करती है? सप्लाई। तो एक टर्म, माप, कुछ मानदंड और कुछ नियम है कि किन शर्तों पर राज्यों से सामान खरीदा जाएगा और किन शर्तों पर वह दूसरे राज्य को बेचा, या दो राज्य सरकार किस तरीके से आपस में सामान एक्सचेंज कर सकती हैं। इनके लिए कानून बनाना केंद्र सरकार का मामला है, संसद कानून बनाती है। दो राज्यों के मध्य व्यापारिक नियम कौन बनाएगी? संसद। हाँ, राज्य में अपने में व्यापार कैसे होगा? जैसे राजस्थान सरकार है, वो जैसे चाहे वैसे अपनी व्यापार नीति बना सकती है। समझ में आई बात नहीं आई? वो जैसे चाहे, लेकिन दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य की हम बात करेंगे तो कानून कौन बनाएगी? संसद, केंद्र सरकार बनाएगी। ठीक है, चलो इसके बाद में अगला देश कितने नंबर का है बताओ? नंबर चार। नंबर चार में ले लो आयरलैंड। नंबर एक, राष्ट्रपति का निर्वाचन। नंबर दो, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और नंबर तीन, राष्ट्रपति द्वारा राज्य राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन। राज्यसभा में सदस्यों का क्या है? मनोनयन। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में सदस्यों का मनोनयन। अब आप देखो राज्यसभा में कितने सदस्य हैं? 245 एक बार देखो। इनमें से 12 तो मनोनीत होते हैं और 233 क्या होते हैं? निर्वाचित। तो जो 12 हैं, इनकी बात कर रहा है वो, है ना? साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में चार क्षेत्रों में जिनका विशेष योगदान रहता है, राष्ट्रपति में क्या करता है उनका मनोनयन। अभी मत लिखना, मैं तो एक बता रहा हूँ आपको, आगे सब आएँगे, खूब टॉपिक आपको पता है, राष्ट्रपति में सारी बात आएँगे ना। तो कितने को मनोनीत करता है, निर्वाचित कितने होते हैं, अब इनका प्रावधान कहाँ से लिया है ना, तो वो भी ढूंढे। तो अगला देश लिखो, दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका नंबर एक, राज्यसभा सदस्यों का निर्वाचन। अभी बताया था ना आपको, राज्यसभा सदस्यों का निर्वाचन। और नंबर दो, संविधान संशोधन की प्रक्रिया। ये भी कहाँ से ली हमने? दक्षिण अफ्रीका से। संविधान संशोधन की प्रक्रिया, संविधान संशोधन की प्रक्रिया, ये भी कहाँ से ली हमने? हम्म, ठीक है। हाँ, आपसे कोई यूँ पूछ ले जैसे कि सर संविधान संशोधन की क्या प्रक्रिया है, तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है ना, मैं अभी आपको विशेषता में ही पढ़ाऊँगा। यानी जो संविधान संशोधन है ना, वो सिर्फ संसद ही करती है। कौन करती है? राज्य सरकार नहीं कर सकती। सोचो ऐसे तो अपने यहाँ अट्ठाईस राज्य हैं, कितने राज्य हैं? अगर हर एक राज्य अलग अलग संविधान संशोधन करेगा तो कितने हो जाया करेंगे हर साल। अपने यहाँ संविधान संशोधन की शक्ति सिर्फ और सिर्फ किसके पास है? संसद के पास है, राज्यों के पास नहीं है। हाँ, कुछ मामलों में राज्य सरकारों से सहमति ली जाती है, समर्थन लिया जाता है कि भाई तुम सहमत हो या सहमत आधे राज्यों से। तो अपने यहाँ कितने राज्य हैं? अट्ठाईस हैं। कुछ ऑब्जेक्शन भी करते हैं, लेकिन अपने को चौदह का समर्थन चाहिए तो मिल जाएगा नहीं मिल जाएगा अट्ठाईस में से? अरे भाई सरकार है, जैसे केंद्र मोदी सरकार है, आधे का समर्थन तो ले ही लेगी। आखिर देश का प्रधानमंत्री है, क्या है? आजकल तो आप जानते हो चारों तरफ़ क्या हो रहा है, मोदी मोदी हो रहा है। अभी गुजरात के चुनाव हुए ही हैं, आपके सामने सब कुछ है, हुए कि नहीं है? फिर कहाँ हुए हैं? एक हिमाचल के हुए हैं और एक पंजाब के। तो पंजाब में तो क्या कांग्रेस थी, उसकी जगह पर कौन आ कौन आ गई? आम आदमी। हिमाचल में भाजपा थी, उसकी जगह कौन आ गई? लेकिन गुजरात में कई वर्षों से, शायद मेरे हिसाब से तो काफ़ी टाइम हो गया, लगभग तीस पैंतीस साल से ज़्यादा टाइम हो गया, पच्चीस साल हो गया। पच्चीस साल से क्या है? बीजेपी है। तो आश्चर्य की बात। लोकतंत्र में अगर देखा जाए तो स्वाभाविक है सरकार बदलना। राजस्थान में एक बार कांग्रेस आती और एक बार नेचुरल है, ये तो ज़ाहिर सी बात है भाई, हमारे पास विकल्प है जो है क्या नहीं है, हम चाहे जिसको वोट दे। और जनता का जो मनोदशा है, जो मूड है, वो परिस्थितियों के हिसाब से चलता है। जो सरकार हमारे हिसाब से नहीं चलेगी उसके खिलाफ हम क्या डालते हैं? वोट डालते हैं ये लोग। ठीक है। तो संविधान संशोधन, अगला देश बताओ कौन से नंबर का लोगे? नंबर छः। नंबर छः में ले लेते हैं फ्रांस। और फ्रांस से ले लीजिए, बताओ क्या ले रहे हो? गणतंत्रीय व्यवस्था। और वो प्रस्तावना शब्द तो मैंने लिखाई दिए थे आपको ना, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, याद है कि नहीं है? प्रस्तावना के शब्द बताए थे कि नहीं बताए थे? स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, है ना? हाँ, गणतंत्रीय व्यवस्था। और गणतंत्र का संबंध प्रधानमंत्री से होता है कि राष्ट्रपति से? कल ही आरपीएससी पेपर हुआ है सेकंड ग्रेड का, और उसमें प्रश्न आया गणतंत्र का अर्थ है राष्ट्रपति का निर्वाचित होना। साफ साफ लिख रहा है नहीं लिख रहा है? कल का आपने पेपर नहीं देखा शायद आरपीएससी का, कल हुआ है पेपर एक। और मैं आपको यही बार बार पूछ रहा था, गणतंत्र का संबंध राष्ट्रपति से एक प्रधानमंत्री से। हाँ ठीक है। एक और उसमें प्रश्न था शायद स्वतंत्रता का लेकर के, स्वतंत्रता का प्रश्न था, है ना? तो प्रस्तावना में विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है। मैं आपको शायद बता भी रहा था कि इसमें अंतःकरण की स्वतंत्रता नहीं है, और उसमें वही सवाल आया हुआ है एज it is, जो कि अंतःकरण की स्वतंत्रता आती है अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में, किसमें आती है? पच्चीस में। तो वो मैं आपको जब मूल अधिकार पढ़ाऊँगा तो वहाँ चर्चा होगी ना। चलो, अगला देश बताओ, कितने नंबर का लेंगे? सातवें नंबर का। उसमें संघीय शक्ति समिति आई है रे बच्चों। संघीय समिति का अध्यक्ष कौन था? संग चलूँगी, संग रहूँगी, राज करूँगी। कौन था उत्तर? और एक पूछा गया है, संघीय शक्ति समिति में सदस्य कितने थे? और एज it is आया है, देख लो सवाल, कल के पेपर में। हाँ हाँ सवाल चाहे कुछ भी रहे हो, लेकिन मैं तो कह रहा हूँ एज it is है ना? एक और पूछिए उसमें संचालन समिति, स्टीयरिंग कमेटी। और संचालन समिति का अध्यक्ष कौन था? के एम मुंशी या राजेंद्र प्रसाद? कार्य संचालन समिति, के एम। मैंने कहा था ना, के से के मिला देना। और उसने वही रखा उसके आगे, जैसे मैंने कहा था कि संचालन में आएगा राजेंद्र प्रसाद, और देखो उसके नीचे लिख रहा होगा कार्य संचालन, के एम मुंशी। और एक पूछा है, मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यक परामर्श समिति, अध्यक्ष कौन आएगा? सबसे बड़ा नाम, सबसे बड़ा अध्यक्ष वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सेम टू सेम बताओ है कि नहीं है? जब मैं पढ़ा रहा था तो बार बार इनका बात कर रहा था, नेहरू जी तुम्हारे संग चलूँगी, संग रहूँगी, राज करूँगी। तो आजकल ऐसे सवाल ना चार चार कमेटियों को मिलाकर क्या पूछते, एक सवाल पूछते हैं। तो मुद्दे की बात यह है कि सेम टू सेम रिदम जैसे हमने बताया था वैसे वैसे देखो, संचालन समिति आएगा तो राजेंद्र प्रसाद और कार्य संचालन आएगा तो बिना के के तो के नहीं लगाना है, जब तक ऑप्शन में के नहीं आए। क्या है? के से के करना था, यही बोला था ना कि के से के करना। आरपीएससी ने अभी कल पेपर हुआ है, उसमें पूछा है। बताओ सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं? पेपर वेपर देख लिया करो आप लोग, क्योंकि इससे पता रहता है कि आरपीएससी की नब्ज पता चलती रहती है कि ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं। मैंने बार बार कहा गणतंत्र का संबंध राष्ट्रपति से, प्रधानमंत्री से, गणतंत्र का संबंध राष्ट्रपति से, प्रधानमंत्री से, तो किससे?
सेम टू सेम शब्द है, राष्ट्रपति का निर्वाचित होना, सेम टू सेम, ठीक है। एक शायद इनमें से भी है, इन तारीखों में से 24 जनवरी, 26 जनवरी और 26 नवंबर, इनमें से भी कोई सवाल है, इन तारीखों में से क्वेश्चन है, है ना। तो ये सारे सारे, अब यही तो चीजें होती हैं, हम जब आप लोगों को पढ़ाते हैं तो यही चीज इंपॉर्टेंट होती है। कैबिनेट मिशन में से भी सवाल है कि संविधान सभा का गठन कब हुआ। अब 9 दिसंबर तो था नहीं, और चारों ऑप्शन किसके थे? 1946 के थे। तो अगस्त कर दो, क्यों? क्योंकि जुलाई अगस्त में क्या हुए थे संविधान सभा के? अरे चुनाव कब हुए थे मैंने बताया, जुलाई अगस्त में संविधान सभा के क्या हुए? चुनाव हुए। तो आ जाएगा जुलाई अगस्त, क्योंकि मई में उसकी रिपोर्ट आई, गठन पूछ रहा है वो, तो जब चुनाव होंगे जब ही तो गठन होगा। तो जुलाई अगस्त में क्या हुए? देख तो मैंने एज it लिखा रखा है, जुलाई अगस्त में दो सौ छियानवे सीटों के क्या हुए? चुनाव। ये मैं संविधान सभा के सवाल बता रहा हूं जो पूछे गए। तो यानी एक संविधान सभा में से लगभग तीन प्रश्न पूछे हैं उसने, ठीक है। तो मुद्दे की बात यह है, इतना बड़ा टॉपिक, ठीक है, इतना बड़ा टॉपिक है संविधान सभा, जिसमें से वो कुछ भी पूछ सकता है। ऐसा थोड़ी जितना हम पढ़ाते हैं उतना ही वो मैटर तो उससे भी ज़्यादा होता है, लेकिन इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ना चाहिए कि यार जब इसमें आ रहा है तो इसका मतलब इस रजिस्टर को ढंग से क्या कर लेना तैयार। ये तो मैं कहता ही रहा हूँ आप लोगों से कि इसको मैटर को बस अच्छे से पढ़ लो आप। इसके अलावा आप लोग तभी कुछ पढ़े जब ये मैटर क्या हो जाए। भाई मान लो आपके पास टाइम है, सबकी क्षमता अलग अलग है, फिर आप कुछ भी पढ़ो, लेकिन ये मैटर आपका क्या होना चाहिए, पूरा ये तैयार होना चाहिए, ताकि आपको जब भी मौका मिले सवाल आएंगे। मैं हमेशा कहता हूँ नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आप इससे क्या कर दोगे, सॉल्व कर दोगे। और मेरी बात रिकॉर्ड हो रही है, ये भी बात है, आप ये भी देखो रिकॉर्ड भी हो रही है ना, तो इसका मतलब फैक्ट is fact. मैं कोशिश यही करता हूँ कि जो परीक्षाएं आरपीएससी में बन रही हैं वो पूरा का पूरा आपके पास पूरा मैटर हो। तो मैं बात कर रहा था सातवें देश की, कितने नंबर की? सातवें नंबर पर हम वो ले लेते हैं जर्मनी का वाइमर गणतंत्र। जर्मनी का वाइमर गणतंत्र, वाइमर गणतंत्र। एक्चुअली हिटलर से पहले वहां यही शासन चलता था, वाइमर गणतंत्र। नंबर एक, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां।
और नंबर दो, आपातकाल में राष्ट्रपति द्वारा मूल अधिकारों का निलंबन। मूल अधिकारों का क्या है? निलंबन। अनुच्छेद, वो अनुच्छेद नहीं, सॉरी, अगला देश आठ, आठवां देश जापान। जाने की कह रहा है ना, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। जापान से क्या लिया है? आजा आठ से जापान, है ना। कानून द्वारा क्या है? जाने कह रहा कोई पहले से रुका हुआ है, पहले से स्थापित है, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। ये वहाँ के गणतंत्र का नाम था वीमर या बाइमर, वो जर्मन भाषा में। जैसे हमारे यहाँ तो बोलते हैं बाइमर रिपब्लिक, गणतंत्र बोलेंगे, तो वहाँ बाइमर बोलते हैं, जर्मनी का वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन है ना, जर्मन भाषा में। अब आपसे कोई प्रश्न कर रहा है कि सर इंग्लैंड से तो आपने पढ़ाया है, ये देखो, देखो तीन शब्द हैं, इनको चलो यहीं लेता हूँ। एक तो ये शब्द है, एक है कानून का शासन, यही बात है ना, और एक है कानून का समान, कानून का समान संरक्षण, यही बात है ना। कि साहब ये तो एक जैसे हो गए, एक जैसे क्यों होंगे? ये तो कहाँ से लिया है? जापान से, ये कहाँ से लिया है? इंग्लैंड से, ये कहाँ से लिया है? यूएसए से। एक जैसे कैसे हो जाएँगे? अलग अलग हैं ये तो। ये दोनों अनुच्छेद, ये दोनों वाक्य तो अनुच्छेद चौदह के, और ये है अनुच्छेद इक्कीस का वाक्य। आप अभी ऐसे लिखना मत, मैं तो आपको इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में चीज रही, अलग अलग हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं हो। अब मैं एक एक उदाहरण देता जाऊँगा और उदाहरण कोशिश करूँगा मैं आपके दिमाग में सेट हो। चाहे चौकीदार चोरी करे, चाहे प्रधानमंत्री चोरी करे, कानून की नजरों में दोनों ही क्या हैं?
इनमें से कौन सा नियम आएगा? कानून का शासन। सरकार व्यक्ति की नहीं होती है, सरकार नियम कानून के अनुसार शासन होगा। बोलो बात समझ में नहीं सरकार किसके अनुसार चलेगी? बोलो बात समझ में नहीं है तो कानून के शासन क्या उदाहरण है? चाहे प्रधानमंत्री चोरी करे, चाहे चौकीदार चोरी करे, सजा अलग अलग के एक जैसी। किसका शासन? जो कानून में जो सजा लिख रही वही तो मिलेगी। बोलो बात समझ में नहीं है तो कानून के शासन का मतलब तो यह है कि साहब कानून के अनुसार सभी लोग समान हैं, विधि के समक्ष समानता। कानून के शासन का मतलब क्या है? विधि के समक्ष समानता, इसी को कहते हैं। कानून लोगों में भेदभाव नहीं करता। दूसरा है कानून का समान संरक्षण। एक तरफ़ गरीब है और एक तरफ़ अमीर है, तो बताओ कानून का संरक्षण पहले अमीर को मिलेगा कि पहले गरीब को? गरीब को, क्योंकि दोनों की परिस्थिति समान नहीं है। जब परिस्थिति समान नहीं है तो कानून समान रूप से लागू नहीं होगा। परिस्थिति असमान है तो कानून कैसा लागू होगा? असमान। अब एक के पास तो मकान और एक के पास मकान नहीं है, तो आर्थिक सहायता अमीर को मिलेगा गरीब को? अब समान करने के लिए दोनों को समान करना, या तो जिसके पास मकान नहीं उसको मकान दें, या जिसके पास मकान उसका मकान फोड़ें। तो सरकार क्या करेगी? मकान फोड़ेगी? बताओ क्या करेगी? जिसके पास मकान नहीं उसको मकान बनवाने के लिए सरकार आर्थिक सहायता देगी। जो शिक्षित नहीं है, जो अशिक्षित है, उसकी शिक्षा के लिए सरकार क्या देगी? सुविधा देगी। क्यों? ताकि उसे समान बनाया जा सके। बोलो बात समझ में नहीं समान संरक्षण का मतलब है समान बनाने के लिए संरक्षण। To make equal, to make equal, समान कैसे बनाए? बोलो बात समझ में नहीं आई? तो अमेरिका वाले में महिला और पुरुष का उदाहरण चल जाएगा, अमीर और गरीब का उदाहरण चल जाएगा, कमजोर और सक्षम का उदाहरण चल जाएगा, ठीक है? क्योंकि दोनों की जब परिस्थिति समान नहीं है तो कानून समान रूप से लागू नहीं होगा। हमारे यहाँ रिजर्वेशन देते कि नहीं देते हैं? इस तो रिजर्वेशन अमीर को देते, कमजोर को देते? कमजोर को देते। समझ में आई बात नहीं है? हाँ आ जाओ। अगला कौन सा पॉइंट है इसमें? अच्छा हो गया ये तो। और अब बचा कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। न्यायालय जब सजा सुनाता है, न्यायालय जब कानून में लिखे गए दंड के अनुसार सुनाएगा या अपनी मर्ज़ी से सजा सुनाएगा? कानून के अनुसार सजा सुनाएगा। अगर किसी ने अपराध किया और उस सजा का और उस अपराध का जो कानूनी जो दंड है वो मृत्यु दंड है, तो बताओ न्यायालय मृत्यु दंड देगा कि नहीं देगा? जबकि अनुच्छेद इक्कीस में जीवन का अधिकार है, भले ही हो, लेकिन कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया में तो साफ़ लिखा हुआ है कि जो सजा कानून में लिखी हुई है वही सजा न्यायालय द्वारा दी जाएगी। बोलो बात समझ में नहीं? तो न्यायालय जो निर्णय देता है, जैसा अभी एक प्रश्न आया था, अभी दो चार दिन पहले हाईलाइट हुआ था और उसने मुकदमा दर्ज कराया है, क्यों साहब हिंसा पत्नी नहीं कर सकती क्या? घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, उसमें लिखा हुआ है कि अगर पुरुष ने महिलाओं को देखा तो वो भी हिंसा है। हम्म। अगर टकटकी नजर से ऐसे यूँ ऐसे देखा तो, तो वो भी क्या है? हाँ, इसको घूरना, स्टीयरिंग। हम्म। इसलिए एक तो आप ये इस शब्द को बदलो कि मैं लड़की देखने जा रहा हूँ, है तू तो चौदह सेकंड में नहीं देख सकता। हाँ ध्यान रखियो। देखिए ऐसे ऐसे नियम पता है सिर्फ़ चौदह सेकंड तक देख सकते हैं। बेटा गलत नजरों से तो एक सेकंड में नहीं देखनी चाहिए। हम्म देख लो कर देना कानून की दूर दे दूर दा दे। अपराध करने वाली तो वो एक ही सेकंड होती है। समझ में नहीं आई? हमने तो ये भी सुना है कि साहब महिलाएँ भी खूब हिंसा करती हैं। देखो वो रहा पीड़ित, जो बोल साहब खूब है रो अब तो। कोई बात नहीं बेटा, हमने सुना है लेकिन। हम्म। तो उसमें यही कहा गया था, इसलिए ध्यान रखना जो डोमेस्टिक वायलेंस जो एक्ट है उसमें पति को ही सजा मिलेगी, पत्नी को सजा, क्योंकि साहब कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया है, वो महिलाओं के पक्ष में बनाया गया है, इसलिए पुरुषों की तो कोई बात होगी नहीं इसमें। पुरुष तो अपराध ही है इसमें, क्या है? और पुरुष ऐसा है जो फूंक से उड़ जाए, क्या है? है तुमने अपराध किया, अरे साहब मैं क्या अपराध करूँगा जो थानदार को भी धमकी दे के जा रही है तो उसको अरेस्ट करो और नहीं फिर तुमको देख लूँगी, क्या है? वो थानदार भी कह रहा है बताओ दया शंकर जी, तो लग रहा है कि इसके पति ने इस पर अत्याचार किया होगा। मैंने कहा साहब वो कानून तो कह रहा है, क्या कह रहा है कि पति हिंसा कर सकता है। ये तो ध्यान रखना, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया में न्यायालय अपने विवेक से निर्णय नहीं देता, बल्कि कानून के अनुसार निर्णय देता है। है?
हैं? नहीं कर सकता वो, यही तो अभी आया है, दो चार दिन पहले तो अखबार में आया है कि क्या हाँ कि वायलेंस जो घरेलू हिंसा दुनिया में क्या वो पतियों पर नहीं होती है, पुरुषों पर नहीं होती है हिंसा? महिलाएँ खूब करती हैं। आजकल तो जूता चप्पल पहनने के अलावा और भी काम आ रही हैं। हम्म हम्म देखो वो छोरा शर्मा रहा है, क्या है? तू बेटा इतना मत डर, मैं तेरे साथ हूँ, क्या है? हाँ। तो ध्यान रखना, डोमेस्टिक वायलेंस जो एक्ट है उसमें महिलाओं को संरक्षण है कि पुरुषों को? अब है तो है। हालाँकि अपराध जो साइकोलॉजिकली हम देखें कोई जेंडर बेस्ड नहीं होता है। अपराधी तो कोई भी हो सकता है, महिला भी हो सकती क्यों नहीं हो सकती, पुरुष भी हो सकता है। आपको याद है अलवर की एक घटना था, एक टीचर था, उसकी हस्बैंड जो उसकी पत्नी थी वो उसको रोज मारती थी बैट से, पता होगा आपको, बल्ला से। अब साहब उसको इस बात से दिक्कत नहीं थी कि उसकी पत्नी मारती थी, उसको दिक्कत ये थी कि वो उसके बच्चों के सामने मारती थी। तो उस आदमी ने क्या किया, टीचर था वो, अलवर की घटना है ये तो बिल्कुल आई है अखबार में, कोर्ट ने बाकायदा, तो उसने कैमरे लगा दिए हिडन। तो जैसे ही उसकी पत्नी उसको बल्ले से मारा तो वो क्या हो गया, सीन कैप्चर हो गया, और कैप्चर हो गया तो उस पर फिर केस किया। तो दोस्तों घटनाक्रम, इसको गंभीरता को भी देखो, अपराध कानून का मिसयूज नहीं होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट कई बार कह चुकी, राजस्थान सरकार भी कई बार कह चुकी, खुद कोर्ट ने कहा, पुलिस भी कई बार कह चुकी कि जो जो महिलाएँ मुकदमा दर्ज कराती हैं आधे से ज्यादा केस झूठे होते हैं उसमें। तो इस डिग्निटी को दोबारा बहाल करना हमारी जिम्मेदारी बनती है भाई, ऐसे कानून का मिसयूज मत करो। इन इन बच्चों को देखो, इनकी शक्ल देखो। हम्म। समाज में अगर महिला और पुरुष दोनों ही बौद्धिक रूप से सक्षम नहीं होंगे तो फिर कैसे काम चलेगा, फिर समाज मजबूत कैसे होगा? तो हमें बौद्धिक स्तर पर मजबूत होना है और समाज के पूरक हैं, एक दूसरे के सप्लीमेंट्री है। समाज आप लोगों से, हम लोगों से चलता है, तो निश्चित रूप से आपराधिक प्रवृत्ति किसी में भी हो उसको पनिशमेंट मिलना चाहिए। इसलिए व्यवहार में इसका इस्तेमाल नहीं हो रहा है, व्यवहार में तो चीज़ें चेंज हो रही हैं, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? व्यवहार में चीज़ें क्या है, बदल रही हैं। तो तीनों मंत्र समझ में आ गए, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया, न्यायालय द्वारा कानून के अनुसार निर्णय दिया जाना, कानून का शासन यानी कानून की नज़र में सभी बराबर माने जाएँगे, चाहे चौकीदार हो चाहे प्रधानमंत्री हो, और कानून का समान संरक्षण, कमजोर को कानून का संरक्षण प्राथमिकता के आधार पर पहले मिलेगा। क्यों? क्योंकि समान परिस्थिति में ही कानून समान रूप से लागू होगा। अगर परिस्थिति समान नहीं है तो कानून समान रूप से लागू नहीं होगा। ठीक है, चलो अगला ले लेते हैं। बताओ कितने नंबर का लोगे आप? देश नौका कनाडा।
इसमें लिखो नंबर एक संघीय व्यवस्था, नंबर दो राष्ट्रपति द्वारा राज्यों में राज्यपालों की नियुक्ति, अवशिष्ट विषय केंद्र के पास। पिछले साल ही प्रश्न आया था, कौन सरकार के पास? केंद्र के पास। अवशेष विषय पर कानून कौन बनाएगी? अब पहला सवाल तो यही आता है, बोल सर ये अवशेष का मतलब क्या है? ये तो आपके सिलेबस में अलग से अलग भी पढ़ाएँगे। हम्म, बिल्कुल, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। आपने देखा संघ सूची में कितने विषय हैं बताना? सत्तानवे। राज्य सूची में छियासठ, समवर्ती में सैतालीस। अगर इन विषयों के अलावा कोई विषय तो वो अवशेष कहलाएगा। तो वे विषय जो इन तीनों में नहीं आएँगे वो अवशेष, और इन विषयों पर कानून कौन बनाएगा? जैसे साइबर क्राइम, तो लिख लो फटाफट, डैश लगाकर लिखो। अवशेष विषय वे विषय होते हैं, अवशेष विषय वे विषय होते हैं जिनका उल्लेख, अवशेष विषय वे विषय होते हैं जिनका उल्लेख संघ सूची, राज्य सूची, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में नहीं हुआ हो, जिनका उल्लेख संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में नहीं हुआ हो। जैसे साइबर क्राइम, तो अवशेष विषयों पर कौन कानून बनाएगा? केंद्र सरकार। लिख दी नहीं होनी तो शुरू में लिख दी होगी बात, तो अवशेष विषय केंद्र के पास नहीं लिखी गई बात, कोई बात नहीं, दोबारा फिर लिखवा देते हैं। जैसे साइबर क्राइम, फिर लिख लो जिन्होंने नहीं लिखा, अवशेष विषयों पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। जिन्होंने लिख लिया वो तो ठीक है, नहीं लिखा वो लिख लेना। अवशेष विषयों पर केंद्र सरकार कानून बनाती है।
जी, यस सर। अवशेष विषयों पर कौन सरकार कानून बनाती है? केंद्र सरकार।
पढ़ते हुए प्राथमिक आपको उन्हें प्राप्त करते हैं वो डबल अपने कार्ड निकाल के रख।
चलो सर आज हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो अवशेष विषय वे विषय हो जाएँगे जो राज्य सूची, समवर्ती सूची और संघ सूची में नहीं है, ठीक? नहीं है। वो जो बच जाएँगे इनसे, उनको क्या कहेंगे हम? अवशेष विषय। और ये प्रावधान हमने कहाँ से लिया है? कनाडा से लिया है। अब देखो यहाँ देश कितने हो गए? नौ का, है ना? इसके बाद में ले लो दसवां देश। पहले उस टाइम पे कहते थे इसको सोवियत संघ, और वर्तमान में क्या कहते हैं इसको? रूस। नागरिकों के मूल कर्तव्य, नागरिकों के मूल कर्तव्य, नागरिकों के मूल कर्तव्य, ठीक है? आपसे कोई प्रश्न कर दे तो सर ये मूल संविधान में थे क्या? तो आपको उत्तर होगा नहीं, इनको बाद में जोड़ा गया। वो मैं आगे टॉपिक जब पढ़ाऊँगा तो आपको सारे के सारे ग्यारह की ग्यारह मूल कर्तव्य बताऊँगा। ये बयालीसवें संविधान संशोधन जोड़े गए थे 1976 में। कब जोड़े गए थे? वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य हैं, जोड़े गए थे जब दो दस जोड़े गए थे। 2002 में अटल जी के टाइम पर प्रधानमंत्री कौन थे? अटल जी। छियासी में संविधान संशोधन हुआ और मूल कर्तव्यों की संख्या दस से बढ़ाकर ग्यारह, वो मैं आगे लेंगे। अच्छा, जब लिए थे जब तो इस देश को कहते थे सोवियत संघ, वर्तमान में क्या कहते हैं? रूस। ठीक है। अब सबसे ज्यादा जो भारत के संविधान पर प्रभाव पड़ा है वो तो पड़ा है ब्रिटेन का, इसका पड़ा है। लेकिन अगर अधिनियम में बात करें, अधिनियम में तो सबसे ज्यादा भारत के संविधान पर प्रभाव पड़ा है 1935 के अधिनियम का। तो नोट लगाकर ये बात लिख लो, है ना, नोट लगाकर लिख लो। भारत के संविधान पर सबसे ज्यादा प्रभाव भारत के संविधान पर सबसे ज़्यादा प्रभाव इंग्लैंड का पड़ा है। भारत के संविधान पर सबसे ज़्यादा प्रभाव इंग्लैंड का पड़ा है, जबकि अधिनियमों में, जबकि अधिनियमों में सबसे ज़्यादा प्रभाव, जबकि अधिनियमों में सबसे ज़्यादा प्रभाव 1935 के अधिनियम का पड़ा है। कार्ड बनेगा तो कार्ड हाँ। चलो साहब तो सबसे पहले सबसे ज़्यादा अधिनियम तो किसका? 1935 के अधिनियम का, और अगर देशों में पूछे तो इंग्लैंड का। क्लियर होगी दोनों बातें? ये नहीं, दोनों नहीं होंगे। नहीं, देशों में तो वैसे देशी होगा, अधिनियमों में अधिनियम होंगे। वैसे ऐसा आता नहीं है, पर आपने पूछा है तो फिर दोनों ही वाला करेंगे हम तो। मैं यही तो कह रहा हूँ, अगर देशों में पूछेगा तो इंग्लैंड का पड़ा और अधिनियम में पूछेगा तो ऐसे बनता नहीं यहाँ। जैसे हम, चूँकि हम विषय पढ़ा रहे हैं तो हमको पता है, अगर फिर भी ज़्यादा पूछे तो कर देना अधिनियम, और तो क्या करे। भाई लगभग 80 परसेंट जो संविधान में प्रावधान है वो 1935 के डॉक्टर अंबेडकर ने तो कहा ही था कि भारत में नए संविधान ज़रूरत ही नहीं है 1935 का अधिनियम से काम चलाया जा सकता है। ठीक है? तो 1935 का अधिनियम भारत के अनुकूल रहेगा। तो भारत के संविधान पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा भी किसका है? पड़ा भी है। ठीक है? चलो आगे हम जब बात कर रहे हैं आप लोगों से अगली विशेषता भारतीय संविधान की तो बताओ कितने नंबर की लेंगे? संविधान की विशेषता। पहली तो ली थी वयस्क मताधिकार, दूसरी ले ली विदेशी संविधानों से प्रभावित संविधान, तीसरी विशेषता तीसरी विशेषता ले रहे हैं हम एकल नागरिकता।
भारतीय संविधान की तीसरी विशेषता ले रहे हैं, क्या नाम है? और हम सब कहाँ के नागरिक हैं? हम सब भारत के नागरिक हैं। ठीक है? अच्छा एक बात बताओ, अगर दोहरी नागरिकता होती तो हम कहाँ के नागरिक और हो जाते? तो एक तो हमको संघ की नागरिकता मिलती, एक राज्य की मिलती। लेकिन भारतीय संविधान में हम ना यूपी के, ना हरियाणा के, ना गुजरात के, ना मध्य प्रदेश के, इससे क्या होता? हमारा क्षेत्र के प्रति लगाव बढ़ जाता और देशभक्ति क्या हो जाती? तिरंगा झंडा वो ना फहरन दे जम्मू कश्मीर पर लाल चौक में, पता है ना आपको? क्योंकि वहाँ के लोगों को दोहरी नागरिकता थी तो उनकी जो श्रद्धा और विश्वास था वो जम्मू कश्मीर में बढ़ गया, लेकिन देश की एकता और अखंडता खतरे में पड़ गई। इसलिए दोस्तों ध्यान रखना 2019 तक जम्मू कश्मीर में दोहरी नागरिकता थी, जिसे एक अपवाद माना जाए। क्या मान जाए जिसे एक? बोलो, बात समझ में नहीं आई। तो आपने देखा ना लाल चौक लाल चौक श्रीनगर में, ठीक है? तो ये आपको पता होना चाहिए, राहुल गांधी जी ने भी अभी फहराया है लाल चौक पर, सत्ताईस जनवरी को फहराया है शायद, अट्ठाईस को। अब आप देख लीजिए तो कितना मुश्किल था। देश के प्रति श्रद्धा कम होना और क्षेत्र के प्रति लगाव हो जाना, फिर अलग देश की मांग कर लेना इस आधार पर, ये तो गलत बात है ना। तो एकल नागरिकता देश की एकता और अखंडता को बढ़ाती है और दोहरी नागरिकता देश की एकता और अखंडता के लिए खतरा पैदा कर सकती है। भारत एकल नागरिकता का उदाहरण है, अमेरिका दोहरी नागरिकता का उदाहरण है। तो दोहरी नागरिकता में कहाँ की नागरिकता आ जाती है? राज्य की। लेकिन अगर तेरी हो तो ज़िले की, ज़िले की। स्विट्जरलैंड तेरी नागरिकता का उदाहरण है, वहाँ देश की भी नागरिकता है, वहाँ राज्य की भी नागरिकता है और ज़िले की भी नागरिकता, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, हमने एकल नागरिकता कहाँ से ली है? हमने लिखा हुआ है इंग्लैंड से। तो ये जो विशेष जो हमने स्रोत लिखा है वही तो पढ़ाने हैं आगे जाकर के, भाई नीचे तो मिलकर के भारत का संविधान बना है, ठीक है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं एकल नागरिकता। तो आपको पता है संविधान का भाग दो अनुच्छेद पांच से ग्यारह, और इस भाग को कब लागू किया गया? पहले देख लो, 26 नवंबर 1949 को। अच्छा, इसमें कितने अनुच्छेद हैं बताओ? भाग दो में कुल कितने अनुच्छेद हैं? देखें, अनुच्छेद पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह। पांच ये कहता है संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता। ये अनुच्छेद अपने को याद करने में आपको इस तरीके से बोलूँगा, अपने आप याद हो जाएँगे। संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता।
हम और आप ऐसे ही नागरिक हैं। पहले देखो आप, भारत का संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950। यदि हम या हमारा कोई पूर्वज है 26 जनवरी 1950 से पाँच से पाँच मिला दो, पाँच वर्ष पूर्व से कोई भारत में रहता है, कितने साल पूर्व से? चाहे कोई ब्रिटेन का हो, इंग्लैंड का हो, कहीं का हो, लेकिन कोई संविधान के प्रारंभ के कितने साल से? पाँच वर्ष पहले से कहाँ रहता है? तो वो और उसकी संतान कहाँ की नागरिक हो जाएगी? बोलो बात समझ में नहीं है। अनुच्छेद पाँच क्या कहता है? संविधान के प्रारंभ पर यदि कोई संविधान प्रारंभ होने से कितने साल पहले से कहाँ रहता हो, तो उसकी संतान हम और आप हैं कि नहीं है? क्लियर? ये ताली किस चीज की बज रही है? एक बार तुम भी बजाओ, समझ में आई नहीं आई ये बात? हाँ। तो संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता, हाँ जब ये बात है तो छपाक क्या है? पाकिस्तान से, छपाक का मतलब पाकिस्तान से भारत आने वालों को नागरिकता, भारत आने वालों को नागरिकता। बोलो बात समझ में नहीं आई? नागरिकता। यदि कोई पाकिस्तानी है और वो कहाँ आता है? आने वालों को नागरिकता है। क्या चीज? वही चीज तो हम बता रहे हैं कि यदि कोई पाकिस्तान से कहाँ आता है तो उसको क्या मिल सकती है, कैसे मिलेगी? यदि कोई 19 जुलाई 1948 से पूर्व भारत में आया है तो उसको भारत की नागरिकता मिली जाएगी। अगर कोई इस तारीख के बाद आया हो तो, तो पहले वो छह से छह, छह माह भारत में रहेगा, उसके बाद वो भारत सरकार के लिए नागरिकता के लिए क्या करेगा? आवेदन करेगा। ठीक है।
अच्छा ऑनलाइन में इतना मज़ा नहीं आता जितना ऑफलाइन में आता है। ठीक है बेटा नरेश, बात तो तेरी भी सही है। हाँ, वो उसको फील हो रही है तो उस बच्चे ने अपने मन की बात कही है। हम्म। ए? अब भाई देखो इसमें तो बेटा नरेश मैं भी कुछ नहीं कर सकता। अब ऑनलाइन तो देखो ऑनलाइन होता रहा ऑफलाइन। हाँ ये बच्चों की उपस्थिति ये बात बता रही है। हाँ तुम सही हो सकते हो, you are right, you are right. क्योंकि ऑनलाइन में क्या है एक्चुअली वो चाय पीता हुआ ही पढ़ रहा है, खाना खाते हुए पढ़ रहा है, ठीक है, और वो अन्य काम को करते हुए भी पढ़ रहा हो सकता है। वहाँ पर कंसंट्रेशन का जो पॉइंट है वो थोड़ा डाउन होता है, लेकिन यहाँ सुबह तैयार होकर के आना और फुल मन से पढ़ना बड़ा फर्क है, ये बहुत बड़ा फर्क है। यहाँ जब आप घर से जब जैसे ही जगह आपकी मानसिकता सेट हो गई कि मुझे कोचिंग में कितने बजे पहुँचना है, तभी से आप फिजिकली और मेंटली तैयार हो गए। लेकिन अगर आप घर पर रहकर पढ़ते हो, मैं ऑनलाइन की बुराई नहीं कर रहा हूँ, तो आप घर पर ऐसे तैयार होकर के और ऐसे मांग मांग निकाल के और ऐसे बढ़िया कपड़ा पहन के, ये चीज़ नहीं होगी। ये चीज़ हो जाएगी क्या? नहीं होगी। और हाँ ये चीज़ नहीं होगी। तो निश्चित रूप से जब आप छह घंटे सात घंटे संस्था में रहते हो तो आप सात घंटे संस्था में पढ़ने के साथ रहते हो, और आप एक बार घर जाकर इसको रिवाइज कर लेते हो तो वो चीज़ क्या हो जाती है, मेमोरी में फाइनल हो जाती है। इसमें कोई दो राय नहीं बेटा नरेश, यू आर राइट. तो मैं बात कर रहा था छह से छह चुरा लिया मैंने कि वो अगर 19 जुलाई 1948 के बाद आए तो, तो वो छह महीना कहाँ रहेगा? उसके बाद वो भारत सरकार को क्या करेगा? और उसका व्यवहार संतुष्टिपूर्ण और संवैधानिक पाया जाता है तो उसको भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। अच्छा, अरे इतनी आसानी से तो हमारे यहाँ ड्राइविंग लाइसेंस ना बने, तुम इतनी आसानी से नागरिकता की बात कर रहे हो, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? हाँ, इतना आसान नहीं है चीजें। लोग बाग इक्कीस साल के नहीं होते हैं उससे पहले ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लेते हैं। और कुछ लोग क्या है जिनकी जिंदगी बाइक चलाते हुए निकल गई, उन पर क्या नहीं बना, पता होगा आप लोगों को, हमारे यहाँ इतना आसान नहीं है, नियम में बहुत हैं। मैं तो एक संवैधानिक प्रावधान है, वो बता रहा हूँ आपको। छह माह 2015 में छह और छह क्या हो गया? इसको अब बारह माह कर दिया है। जो छह महीना था 2015 में क्या कर दिया इसको अब? इतना चेंज आया है। बोलो बात समझ में नहीं आई। अब उल्टा कर दो सात। भारत से पाकिस्तान जा रहा है वो। कहाँ जा रहा है? तो भारत की नागरिकता तो खत्म। और अब उसको कहाँ की नागरिकता दी, दी जाएगी? ठीक है ना? तो भारत से पाकिस्तान जा रहा है। यदि कोई व्यक्ति एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस, कितनी तारीख के बाद? एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत से कहाँ जा रहा है? पाकिस्तान जाए तो वह पाकिस्तान का नागरिक बन जाता है। भारत की नागरिकता खत्म। लेकिन अनुच्छेद छह के तहत फिर क्या हुआ? वापस आ सकता है नहीं आ सकता? यदि अनुच्छेद छह के तहत एक मार्च उन्नीस सैंतालीस के बाद गया और 19 जुलाई 1948 से पहले उसने देखा भैया मैं तो मेरे यहाँ ठीक था, भारत ही ठीक है। आए कि नहीं आए काफ़ी लोग? भाई जैसे जिसके रिश्तेदार थे वो पाकिस्तान में थे तो उन्होंने छोड़ दिया और फिर वापस फिर क्या हुआ? उन रिश्तेदारों को भी लेकर कहाँ गया? जब वहीं ठीक है, वहीं रहेंगे अपन तो। अपने वहाँ पाकिस्तान ज़्यादा प्रॉपर्टी, लोगों के पास पाकिस्तान में ज़्यादा प्रॉपर्टी तो उनको छोड़ करके आ गए और यहाँ आकर के उन्होंने सामान्य मजदूरी की। और अभी भी आप देखो बॉर्डर के जो एरिया है है ना, आपको पता है रोज़ अखबार में आते रहते हैं उनके दुख दर्द। लोग हवेलियों को छोड़ करके, रजवाड़ों को छोड़ छोड़ करके आ गए हाँ भारत में, क्योंकि जान है तो ये आपने खूब पढ़ते हो, आती रहती है सीमा संदेश, भारतीय सीमा क्षेत्रों में जो रह रहे हैं, कैसे कैसे रह रहे हैं। तो साथ में आ गया, भारत से पाकिस्तान जाएगा तो एक मार्च उन्नीस सैंतालीस के बाद जो भारत से पाकिस्तान वाले क्षेत्र में गए वो कहाँ के नागरिक हो जाएँगे? लेकिन अनुच्छेद के छह के तहत उनको वापस भारत की नागरिकता दी जा सकती है। क्लियर हो गई बात? नहीं, अपने यहाँ तो फिर दोबारा ही लेगा ना वो। हाँ। नहीं, अपने जैसे वो पाकिस्तान गया, हमारी तो खत्म। पाकिस्तान भारत की नागरिकता नहीं चलेगी। यही तो कह रहा है कि वहाँ के मिलने से मतलब नहीं है, लेकिन यहाँ की समाप्त हो जाएगी। हमारे यहाँ तो देख लो सामने अनुच्छेद क्या कहता है।
नहीं, ये तो एक व्यावहारिक समस्या है। जो आप कह रहे हो हाँ। देखो, वैसे तो आप समझ रहे हो, कनाडा का उदाहरण अलग है, ये सिर्फ़ पाकिस्तान की बात कर रहा है अनुच्छेद ये। ये सिर्फ़ किसकी बात कर रहा है ये? ये अदर कंट्री को लेकर के बात नहीं कर रहा है ये अनुच्छेद। एक तो ये बात है। ये यूँ कह रहा है कि यदि कोई भारत का व्यक्ति है, मैंने आप कारण बताया रिश्तेदार वगैरह हो सकते हैं, डिवीज़न के बाद में उधर वाले क्षेत्र में चले जाएँगे। यदि कोई भारतीय नागरिक है और वो दूसरे देश की क्या ले लेता है, पाकिस्तान चला जाता है वो तो उसकी भारत की नागरिकता खत्म है। जाने से ही खत्म है उसकी। अब ये मुद्दा नहीं है कि वो पाकिस्तान का नागरिक है या कौन? वो अलग मुद्दा है, वो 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 बात नहीं कह रहा है। देखो, वो चीज़ नहीं कह रहा है, वो ये कह रहा है कि यदि कोई भारतीय नागरिक पाकिस्तान जाता है, नागरिकता की बात है, रेजिडेंस से संबंधित है, वहाँ सिर्फ़ निवास से संबंध नहीं है, वो जाकर ही बसेगा। तो ये वो तो वो, वो ही तो मैं कह रहा हूँ, वो तो व्यावहारिक चीज़ें हैं फिर, जो फॉर्मेलिटीज है वो तो कैसी हैं? संविधान इन पर कुछ नहीं कहता है। ये तो फिर व्यावहारिक चीज़ें हैं कि भाई कितने समय तक रहना है, कितने समय तक नहीं रहना है, टेक्निकली उसे वहाँ नहीं मिली तो क्या होगा? तो वो जब यहाँ से जाएगा तो सारी प्रॉपर्टी क्या करके जाएगा वो? हाँ ऐसे थोड़ी चला जाएगा वो। अगर वीज़ा पे जा रहा है तो अलग चीज़ मान लो तो पढ़ने ही जा रहा है, वो अलग मुद्दा है। हम ये मुद्दा कर रहे हैं सिर्फ़ सिटीजनशिप का लेकर, तो सिर्फ़ जाने से थोड़ी ना वो फॉर्म भी तो भरेगा, फॉर्मेलिटीज भी तो क्या करेगा। ऐसे थोड़ी है कि सीधा चला गया सब मैं गाड़ी में बैठा और सीधा कहाँ चला गया, ऐसे नहीं होता। वो पहले प्रॉपर्टी है, उसके वो पूरा ब्यौरा देगा, फिर उसको डिस्क्लोज करेगा कि साहब मैं ऐसी ऐसी बात है और मैं इसको छोड़ रहा हूँ। वो व्यावहारिक पक्ष है, वो संवैधानिक। यहाँ तो अनुच्छेद आएँगे सीधे सीधे कि भाई मिलान करो कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन सही नहीं है, उसके लिए बात है ये। अच्छा, ये अलग से सिलेबस में नहीं तो अपन को ज्यादा इसमें गहराई में जाना नहीं है। तो जो संवैधानिक जो विशेषता है उनमें लेना है अपने को, नागरिकता अलग से नहीं है, आपको पता है। अब साहब जब एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद वो चला गया, लेकिन उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस तक वापस आ गया तो, तो उसको क्या मिल जाएगी? हमें पता कैसे चलेगा वापस आ गया तो उसके पास रिकॉर्ड तो होगा ना जाने का, और हाँ व्यवहारिकता तो वो सारी चीज चलेंगी, रूल तो चलेंगे। अगर मान लो वो 19 जुलाई 1948 के बाद आ रहा है, यानी अब आ रहा है वो, तो अब आ रहा है तो अब तो नया नियम लगेगा उस पर।
सी ए दो हज़ार उन्नीस लगेगा, क्या लगेगा? आपको पता होना चाहिए। अगर वो मुस्लिम है तो उसको आने नहीं दिया जाएगा, पहली बात तो ये। उसको नागरिकता मिलेगी नहीं, है ना? अब तो नया नियम तो अब आज की तारीख में तो अलग नियम लगेगा। मैं तो अनुच्छेद की बात बता रहा हूँ, आर्टिकल क्या कहता है। अब है अनुच्छेद आठ, ये भारतीय मूल के लिए बात करता है। किसके लिए बात करता है? कि मान लो कोई भारतीय मूल का है और विदेश में रहता है, तो अगर वो भारतीय दूतावास में आवेदन करें तो उनको भारत की नागरिकता दी जाएगी। ये विदेशी हैं लेकिन उनके पूर्वज भारत के रहे हैं, भारतीय मूल के विदेशी। जैसे मान लो मैं अभी बात करूँ, जैसे हम बात करते हैं कैटरीना कैफ की। कैटरीना कैफ के जो फादर मोहम्मद कैफ साहब, वो कश्मीर के थे, ठीक है। अब इनको भारत की नागरिकता चाहिए कैटरीना कैफ को, आपको पता है शादी भी कर ली उसने इंडिया में, तो नियम अनुसार ही तो मिलेगी। यदि किसी के पूर्वज भारतीय मूल के हैं तो नियम अनुसार उनको नागरिकता दी जाएगी। अब नियम ये है कि इतने वर्ष रहना है, वो एक अलग चीज़ है, समझ में आई ना। हाँ, ये जरूर कह रहा है कि यदि कोई भारतीय मूल का है तो उनको भारत की नागरिकता दी जा दी जा सकती है। अब बाकी तो वो नियम कायदा कानून का क्या करे, पालन करे तो। अब जैसे एक नियम है, उससे अनुसूची आठ के तहत भाषा, भारत की एक भाषा आती हो, इंग्लिश नहीं, इंग्लिश अनुसूची आठ में नहीं है। कैटरीना कैफ को हिंदी आती कि नहीं आती है? तो अनुसूची आठ की भाषा आती है उसको, तो नियम तो पूरे पूरे कर रही है नहीं कर रही है, ठीक है ना। ऐसे अब ये नो नो, यदि कोई भारत का नागरिक विदेशी नागरिकता ले ले तो उसकी भारत की नागरिकता क्या हो जाती है? बोलो, बात समझ में नहीं है। यदि कोई भारत का नागरिक विदेशी नागरिकता ले ले तो उसकी भारत की नागरिकता क्या हो जाएगी? समाप्त। एक बार पुनः देखते हैं, अनुच्छेद पांच संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता। यदि संविधान के प्रारंभ से कितने साल पूर्व से कहाँ रहता हो तो उसकी संतान छपाक पाकिस्तान से किधर आने वाले, पाकिस्तान से भारत आने वालों को नागरिकता कौन से अनुच्छेद में है? यदि कोई भारत का व्यक्ति पाकिस्तान जाए तो उसकी भारत की नागरिकता कौन से अनुच्छेद के तहत? यदि कोई भारतीय मूल का विदेशी है और भारत की नागरिकता चाहता है तो कौन से अनुच्छेद के तहत? भारत के नागरिक की नागरिकता तब खत्म हो जाती है जब वो किसी विदेशी नागरिकता को ले ले। ये कौन सा अनुच्छेद कहता है? और दस, एक बार जिसको नागरिकता का अधिकार मिल जाते है तो हमेशा वो क्या कहलाता है? भारत के नागरिक के अधिकार उसको हमेशा मिल जाएँगे। जैसा आपको पता है जब वो चुनाव लड़ेगा तो कहाँ का नागरिक होना चाहिए? एक बार अगर उसको नागरिकता का अधिकार मिल गए तो ऐसे नहीं कि भाई तेरे पास हेलमेट नहीं है, चालान होगा तेरी नागरिकता भी खत्म हो रही है। क्या हो रही है? एक बार जो नागरिकता का अधिकार मिल गए तो हमेशा क्या होगा वो?
अच्छा जेल में ही रहे पर रहेगा भारत का नागरिक। और अनुच्छेद ग्यारह में बताया गया नागरिकता के लिए कानून संसद बनाती है, क्योंकि नागरिकता राज्य सूची का नहीं, संघ सूची का विषय किसका विषय है? तो मेरी क्लास डेढ़ बजे तक ही है, आज इतनी होगी। Thank you very much, धन्यवाद। लास्ट है शायद ये, थैंक यू. और कल इसको नोट डाउन करा देंगे ना।